Hello, welcome to my channel. आज जो मेरा वीडियो है, जो हम गंगा स्नान करते हैं, कुंभ में स्नान करते हैं, तो इसका जो जो महत्व है ये बहुत, इससे हमारी शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। तो गंगा स्नान लोग कहते हैं कि पवित्र होते हैं, कहते हैं कि गंगा स्नान करने से हमारी सारी बीमारियां की लड़ने की जो शक्ति है वो बढ़ती है। तो गंगा स्नान, ये RESEARCH जो भी LATEST RESEARCH हुई है उसके, उससे ये पता चला है। प्रयागराज में कुंभ की तैयारी जोरों पर है। एक साथ जहां करोड़ों लोग स्नान करना दुनिया भर के लोगों के लिए अचंभे से कम नहीं है। वैज्ञानिकों ने, साइंटिस्ट ने अभी एक RESEARCH की है जिसमें पता चला है कि बीते कुंभ में जो RESEARCH हुआ था उसमें ये पता चला था कि गंगा में कुंभ के दौरान स्नान करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। ये इस शोध में ये भी बताया गया कि ये साबित किया गया है कि जि, कि जिससे में इसमें ये माना जाता है कि संक्रामक बीमारियों का अंदेशा रहता है। अगर आपको संक, अगर किसी को भी संक्रामक बीमारियों का अंदेशा रहता है, और ये धार्मिक मान्यता भी है कि कुंभ में स्नान करने से अमृतत्व की प्राप्ति होती है। लोग कह, कहते हैं कि एक धार्मिक मान्यता है। तो आस्था से जुड़ी इस मान्यता को विज्ञान में साइंस ने भी कसौटी पर परखने के लिए 2013 में देश के विभिन्न संस्थाओं के करीब 31 वैज्ञानिक एकजुट हुए थे 2013 में। तो वैज्ञानिकों ने एक RESEARCH किया था जिसके आधार पर यह पता चला कि कुंभ में जो लोग होते हैं, ठीक है, वो कहते हैं कि यहाँ पे स्नान करने से अमृत की प्राप्ति होती है। वह दरअसल कहते हैं कि उसका मतलब ये है कि निरोगी जीवन, मतलब हमारी जो लाइफ है उसमें कोई बीमारी ना हो। और क्या कहते हैं, वाराणसी के जो प्रोफेसर एस एन त्रिपाठी हैं, मेमोरियल फाउंडेशन के महासचिव त्रिपाठी भी बताते हैं कि पूरा विश्व आज संक्रमण से होने वाले बीमारियों से जूझ रहा है। कुंभ जिसमें करोड़ों लोग स्नान एक साथ डुबकी लगाते हैं, जिसमें संक्रमण की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जानी चाहिए, जाना चाहिए। देखा गया है कि वहाँ स्नान व कल्पवास करने को किसी तरह का संक्रमण नहीं होता। अगर आप वहाँ पे स्नान कर लेते हो तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और कोई बीमारी भी नहीं होगी। इसकी वैज्ञानिकता परखने के लिए 2013 में कुंभ के दौरान पड़ने वाले विभिन्न स्नानों पर यहाँ गंगा, यमुना और संगम के जल को लगभग 760 उसके सैंपल लिए गए, 760 सैंपल। तो 1000 जो लोग थे उनका परीक्षण, उनका उनके स्वास्थ्य की भी जांच की गई, मतलब उनका हेल्थ हेल्थ चेकअप हुआ। तो जिसमें ये पाया गया कि उनका जो ब्लड और ब्लड है उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता, मतलब बीमारियों से लड़ने की जो शक्ति है, किडनी और लीवर की भी उन्होंने चेकअप किया। तो उससे यही पाया गया कि वहाँ पे जो लोगों ने वहाँ पे स्नान किया था और जो लोग वहाँ पे थे उन्हें किसी तरह का संक्रमण नहीं हुआ। संक्रमण मतलब कोई बीमारी फैली नहीं या फिर कोई इन्फेक्शन नहीं हुआ, बल्कि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ गई अन्य की तुलना में। जैसे आप कहते हैं ना कि स्नान में आप भी स्नान कर रहे हैं, दूसरा भी स्नान कर रहा है, तो पानी तो आ ही रहा है, पर वहाँ पे कोई ऐसा संक्रमण नहीं हुआ, कोई, ठीक है, यही बता रहे कोई बीमारी जबकि वो पानी और शुद्ध है। पहले की अपेक्षा ज़्यादा लोग स्वस्थ पाए गए जिन्होंने वहाँ पे कुंभ लिया। उनका kidney affection, infection, liver function जो था, किडनी का जो फ़ंक्शन है और जो लीवर का फ़ंक्शन है, लीवर का, वो भी सिंपल था जो था पहले ही, सामान्य था, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। शरीर में टाइफाइड टाइटर बढ़ा पाया गया, जो बीमारी से लड़ने की क्षमता बता, बढ़ाता है। टाइफाइड टाइटर होता है तो शरीर से बीमारियों की लड़ना, लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। पेट में भी किसी तरह की परेशानी नहीं मिली, कोई भी महामारी या संक्रमण से होने वाली बीमारी नहीं हुई। दरअसल गंगा के जल में कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं, इन्हें, इन्हीं की वजह से यह, यह प्राकृतिक एक्टिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी के मौलिक सिद्धांत पर कार्य करती है। स्नान करने वाले कल्पवासी की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। सी एस I R राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान या फिर एन बी आर आई के वैज्ञानिक भी बोलते हैं कि कुंभ में 2013 में मौनी अमावस्या, अमावस्या के दिन तीन करोड़ लोगों ने गंगा में स्नान किया, डुबकी लगाई। इस पर्व के दिन संगम से जो जल के न, को के जो सैंपल लिए गए, नमूने लिए गए, इकट्ठा किए गए, उसमें कई तरह के बैक्टीरिया फॉस्फेस फॉस्फेस मौजूद थे। तो वहाँ पे बताया जाता है कि बैक्टीरिया फॉस्फेस, टाइफाइड, कॉलेरा और ई कोलाई संक्रमण जो होता है उसके जिम्मेदार बैक्टीरिया को मार देते हैं। बैक्टीरियोफॉस्फेस टाइफाइड में पाया गया, जो सारी बीमारी, जो टाइफाइड, कॉलेरा और ई कोलाई संक्रमण के जिम्मेदारी बैक्टीरिया को मार देते हैं। यही वजह है कि करोड़ों लोगों के एक साथ स्नान करने के बावजूद किसी को कोई इन्फेक्शन नहीं होता। इन्हीं बैक्टी बैक्टीरिया फॉस्फेट की वजह से गंगा का पानी खराब नहीं होता। जैसे ही गंगा में बैक्टीरिया का स्तर दो लॉक से ऊपर जाता है, बैक्टीरिया फॉस्फेट अपना काम शुरू कर देते हैं। एनबीआरआई का भी कभी रिसर्च हुआ था, उसमें भी यही बताया गया है कि ये शोध में सबने यही स्वीकारा है कि यहाँ पे स्नान करने से बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है, रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता मिलती है। तो देखिए, गंगा में स्नान कीजिए आप भी। तो ये कोई ऐसा नहीं है कि ये ओल्ड ट्रेडिशन है, जो भी स्नान करेगा उसको इससे फ़ायदा ही होगा। तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब का ये बटन होगा, उससे उसको प्रेस करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसको दबा के। Thank you for watching.